सच रिकाल जी, जी आए नो मेरे चैनल फुर्टिस्ट्री थे जद भी आसी स्किन केर दी गल कर दे हां ता फेस पैक या फेस मास्क सब तो एक्साइटिंग एंद मज़िदार चीज लगती है कर्च होए या बार ब्यूटी पालर्च एज जरूर पुछते हां कि अज केड़ा फेस पैक लगाया जाए होममेड और रेडिमेड फेस पैक ती बहुत विराइटी है और फेस मास्क या फेस पैक बहुत जरूरी स्टेफ भी होंदा है क्योंकि exfoliation तो बात एप पोर्स नू बंद कर दा है पामें cleansers हो physical exfoliators जिमे की scrub या फर chemical peels tension stress pollution तुप साधी skin नू irritate कर दिन दी है और इस नू काम और शांत करनते लें फेस पैक कम दी चीज है मैं रिसेंटली जेवा कंपनी ता अक्टिवेटेद चार्कॉल फेस पैक ट्राइग की ता चार्कॉल अग्रेडेंट काफी टाइम तो ट्रेंड़ेश है पर मैं कदे भी यूस ने कर पाई सो यह पहली वार है कि मैं कुछ चार्कॉल वाला बरत रही है पैकेजिंग तुसी ता वेखी लाई है आउटर कार्बर बॉक्स ते सारे इन डिटेल्स हुन दिया ने अंदर में जार प्लास्टिक ते बहुत स्टेडी है और 100 ग्राम्स ते क्वांटिटी ते प्राइज 4.49 है जो कि तुसी डिसकांट ते भी लब सक देओ जार दे अंदर एक प्रोटेक्टिंग लिट मिलोगी जो कि हाईजीन परपरस और ट्रावलिंग दे वाक्त एनू दुलन तो बचांदी है हुन जी में इंग्रीडियंस ती गल करना था मैंनू कुछ चंगे इंग्रीडियंस दिस रहने है जी में की अक्टिविटे चार कोल जो कि हम साथे पोल्स नू अंक्लोक कर दें लिंकर दें पूरिफाइ कर दें चाइनक ले बें बेंट नाइप पावडर खैलिंग ग्रियं इस सारी इंग्रीडियंस गिंदे लिए बहुत सुटेबल है बट एथे मैंनू हाइडरेटिंग एलिमेंस भी दिस रहने है जिवें की ओलिव ओल, आगन ओल, सेटर वोड ओल, लेमन ओल, गलिसरीन, अलिवर, विटमेनी एक वीगन प्रडुक्त है और इस प्रडुक्त नू बहुत जादा प्रडुक्त यूस होगा और पतनी एप्लाय करदे स्मूद्ली अपलाय होएगी नहीं बट थोडिः ये क्वांटिटी बहुत स्मूद्ली बहुत सौफली एप्लाय होगी पूरे ए फेस तेए फ्रेगरेंस बहुत स्ट्रूंग है पट एफरेगरेंस जथ उ अप्लाइ कर दियो तो मोमेंट ये अप्लाइ ए बिल्कुल चली जान दिये फ्रेग्रेंस बिल्कुल वी फ्रेग्रेंस तौनों महसूस ही नहीं हुंदी कंपनी वैसे क्लेम कर दिये कि ये प्यूरिफाइंग मास्क है मगर ए तौड़े फेस नू ड्राइ नी करेगा सुखाएगा नी उते मैं एक्री कर दियां कंप्लीटली ओनिसली मैं दसां था मैं थोड़ा पहले डारी सीगी है नू लगाऊन तो पहला कि मेरी सेंजिटिव स्किन है और ए मेरी स्किन नू इरिटेट ना करें बर्न न करें ना करें क्योंकि मारकेट चिर में बहुत फेस पैक लगाये ने ते वो मेरी सकिन जलाओने ने और मेरी स्किन ते फिर राशेज वगरा हो जाने ने बट एस इनना सोफ्ट है एननी हाइडरेटिंग और बिल्कुल वी एनने मेरी स्किन ते कोई बर्निंग सेसेशन नी किती और बहुत ऐस सर्दियां इस मौसम ची वी इसने बहुत चंगा काम कीता है और पूरा मास्किंग प्रोसेस एनने तगडी सर्दी चवी बहुत स्मूदली हो गया शुक वी छेती गया ते एनने मेरी स्किन नूँ सॉफ्ट भी बनाता मेरा फेस तो उन्तो बाद एर जिया लगा कि क्लीन भी है तेनाला सॉफ्ट भी है मतलब बिलकुल भी एनने मौस्टर नहीं खिचिया मौस्टर नूँ मेंटेन करके रख्या सो ओवरॉल इस ठंदे वेलेवी मैं इस चेवा एक्टिवेटेड चार्कुल फेस पाक विद आर्गन ओल नूँ बहुत इंजॉई कर रही है बहुत बहुत तन्वा त्वादा मेरे चैनल ते अंदेली आशा कर दिया होप कर दिया के ए वीडियो त्वादे कीमती समय दे हिस त्वादा च्रिकाल